तो आप सभी को नमस्ते, प्रणाम। मैं आपका अपना ठाकुर Prakhar Singh और रात के दस बज चुके हैं और कहानी का जो सिलसिला है बदस्तूर जारी है। आज की कहानी की बात करूँ तो आज की कहानी मध्यप्रदेश की है। मध्यप्रदेश में एक थाना लगता है, ये ग्वालियर के अंदर आता है, मुरार थाना। और इसी मुरार थाने क्षेत्र में एक इलाका है, त्यागी नगर इलाका। और इस कहानी की शुरुआत होती है सत्रह अप्रैल साल दो हज़ार तेईस, यानी आज से करीब एक महीने पहले। दरअसल सत्रह अप्रैल साल दो हज़ार तेईस को इसी त्यागी नगर में रहने वाली एक महिला जिसका नाम था रेणु पाठक, अपने घर से किसी काम से निकलती है और लौट के घर पे नहीं आती। अब लौट के घर पे नहीं आए तो थोड़े टाइम तक तो घर वाले इंतज़ार करते हैं, लेकिन जैसे जैसे वक्त गुजरा तो फिर घर वालों को टेंशन हुई कि रेणु कहाँ गई, कहाँ गई। आसपास आस पड़ोस में पूछताछ करते हैं, लेकिन जब हर पूछताछ में हर एक घर पे जाने के बाद, छानबीन करने के बाद जब रेणु का कुछ पता नहीं चलता तो फिर अगले ही दिन यानी सत्रह तारीख तक खोजबीन करते हैं। अट्ठारह तारीख को इसी मुरार थाने क्षेत्र में कंप्लेन दर्ज करवा देते हैं, रेणु की मिसिंग कंप्लेन। अब अट्ठारह तारीख को रेणु की मिसिंग कंप्लेन दर्ज हुई। अब पुलिस वाले जब कंप्लेन नोट करते हैं तो फिर आते हैं, पूछताछ करते हैं कि रेणु की उम्र क्या थी, रेणु कैसे दिखती थी, उसकी कोई फ़ोटो वगैरह मिल जाए। परिवार वाले जो भी डिटेल पुलिस वाले मांगते हैं वो सारी डिटेल देते हैं। उसके बाद जब सारी डिटेल पुलिस वाले पाते हैं तो अपने तरीके से जांच पड़ताल करना, अपने तरीके से छानबीन करना शुरू कर देते हैं। अब आए दिन पुलिस वाले घर पे आते, आसपास के लोगों से पूछताछ करते। कभी कभार उन्हें यह भी लगता कि कहीं ऐसा तो नहीं कि रेणु किसी के साथ भाग गई हो। चूँकि जो रेणु थी उसके पति की पाँच साल पहले मौत हो गई थी और रेणु की उम्र भी महज महज पच्चीस से छब्बीस साल। तो फिर ये सारी चीज़ें कहीं ना कहीं एक तरह से पुलिस वालों को कुछ और भी इशारा कर रही थी। पुलिस वाले कुछ खुल के कह भी नहीं पा रहे थे, अपने तरीके से जांच पड़ताल, अपने तरीके से छानबीन कर रहे थे। कभी पड़ोसियों से पूछताछ कर रहे थे, कभी घर वालों से पूछताछ कर रहे थे कि क्या आपको कुछ ऐसी संदिग्ध चीज़ लगी या फिर आपको किसी पे डाउट हो, किसी से कोई दुश्मनी का कोई एंगल हो या फिर मायके में कोई बात, मायके वालों से भी पूछताछ की जाती है। अब तमाम तरह की पूछताछ में, तमाम तरह की छानबीन में जो भी चीज़ें पुलिस वाले कर सकते थे वो सारी चीज़ें पुलिस वाले कर रहे थे। इधर धीरे धीरे वक्त भी गुजरता जा रहा था। परिवार वालों को, पुलिस वालों को ना ही कोई ऐसा सबूत मिल रहा था, ना ही कोई ऐसा सुराग मिल रहा था जिससे रेणु का कहीं भी कुछ पता चले। देखते ही देखते वक्त गुजरा। सत्रह तारीख को रेणु गायब हुई थी, अट्ठारह तारीख को कंप्लेन हुई, उन्नीस तारीख तक तो पुलिस वाले डिटेलिंग वगैरह ही इकट्ठा करते रहते। बीस तारीख बीत गई, देखते ही देखते पच्चीस तारीख बीत गई और देखते ही देखते पूरा का पूरा अप्रैल महीना बीत गया और रेणु का न कहीं कोई पता चला, ना ही कोई सुराग हाथ लगा, ना ही कुछ सबूत मिला, ना ही कोई ऐसी बात जिससे पता चल सके कि रेणु जिंदा है या फिर मर गई या फिर किसी के साथ भाग गई या फिर उसके साथ कोई हादसा हो गया या फिर कोई और बात हो गई।
टोटल टोटल पंद्रह दिन बीत चुके थे और रेणु के बारे में किसी को कोई भी जानकारी नहीं थी। पुलिस वाले जांच पड़ताल करते रहते हैं, छानबीन करते रहते हैं और इसी बीच चार मई को एक बड़ी हैरान करने वाली बात पता चली। दरअसल चार मई को पता चलता है कि जो रेणु थी आखिरी बार अपने ही सगे देवर श्याम पाठक के साथ देखी गई। अब जैसे ही ये बात पुलिस वालों को पता चली तो पुलिस वालों को लगा कि कहीं ऐसा तो नहीं कि जो श्याम पाठक हो रेणु को लेके भाग गया हो, क्योंकि श्याम भी उसी दिन से गायब था, तब से कभी लौट के घर पे नहीं आया। इसीलिए अब पुलिस वाले घर पे आते हैं और श्याम के बारे में घर वालों से पूछते हैं। तो जब श्याम के बारे में घर वालों से पुलिस वाले पूछते हैं तो घर वाले बताते हैं कि जो श्याम है वो पेशे से ट्रक ड्राइवर है। तो कई बार ऐसा होता है कि महीनों महीनों तक वो ट्रक लेके कहीं लंबा निकल जाता है, जब उसको आना होता है, जब पूरा काम हो जाता है तभी आता है। तो ऐसा नहीं है कि ये पहली बार हुआ है, श्याम अक्सर ऐसे ही करता है। लेकिन अब जो शक की सुई थी वो श्याम की तरफ घूम चुकी थी और आसपास के लोग भी बता रहे थे कि श्याम के ही साथ आखिरी बार देखी गई थी और टोटल टोटल पंद्रह दिन गुजर भी गए थे और कोई सबूत भी हाथ नहीं लगा था। तो पुलिस वाले फिर और कुछ करते नहीं, बस इस श्याम के पीछे पड़ते हैं और इस श्याम के पास जाते हैं पूछताछ के लिए। तो पता चलता है कि श्याम तो फरार हो चुका है। अब इधर श्याम के ऊपर शक की सुई, ऊपर से श्याम फरार, तो फिर पुलिस वालों को और कुछ चाहिए नहीं था। पुलिस वाले फ़ौरन जाते हैं, श्याम को पकड़ते हैं, पकड़ के अपने पास लाते हैं। पास लाने के बाद फिर श्याम से जब पूछताछ करते हैं तो श्याम पूरी कहानी भी बताता है और साथ ही दो नाम और लेता है। उनमें से एक नाम था कुंवर उर्फ राजू और तीसरा एक ऐसा नाम था जिसको चाह कर भी मैं आपके सामने नहीं बता सकता और उसके पीछे क्या कहानी है मैं आपको आगे बताऊंगा। अब ये तीन नाम जब निकल के सामने आते हैं तो जो श्याम था वो तो पुलिस की गिरफ्त में था, लेकिन जो दूसरा शख्स था कुंवर और तीसरा वो जिसका नाम मैं ले नहीं सकता, ये तीनों लोग गायब थे, माफ़ कीजिएगा दोनों लोग। तो पुलिस वाले अब इन दोनों के भी पीछे पड़ते हैं। तो जब इन दोनों के पीछे पड़ते हैं तो जो कुंवर राजू था उसका तो पता नहीं चलता, लेकिन जो तीसरा शख्स था वो पुलिस के हत्थे चढ़ जाता है। अब पुलिस वाले श्याम और उस दूसरे शख्स को अपने सामने बैठाते हैं। बैठाने के बाद पूछते हैं कि तुमने क्यों मारा, क्या प्लान हुआ। तो जब सारी चीज़ें पुलिस वाले सिलसिलेवार तरीके से पूछते हैं तो फिर काफ़ी टाइम तक तो इधर उधर घुमाने के बाद अंत में श्याम और उस दूसरे शख्स को जब लगा कि अब कोई फ़ायदा नहीं है, इकबाल जुर्म कर लेना चाहिए, तो फिर अंत में ये दोनों टूटते हैं और टूटने के बाद अपनी कहानी सुनाते हैं। और इस कहानी के हिसाब से जो श्याम का बड़ा भाई था वो भी पेशे से ट्रक ड्राइवर ही था। ट्रक ड्राइवर था, थोड़े टाइम पहले ही, लगभग सात आठ साल पहले रेणु से उसकी शादी हुई। शादी होने के बाद जैसे ही शादी को दो साल बीते, अचानक से उसके बड़े भाई की रोड एक्सीडेंट में मौत हो गई।
अब बड़े भाई की रोड एक्सीडेंट में मौत हुई, भाभी विधवा हो गई। अब परिवार वालों की जो सिंपैथी थी, जो परिवार वालों की सहानुभूति थी, रेणु की तरफ ज़्यादा हो गई। लोगों को लगने लगा कि रेणु कितनी अभागिन है कि दो ही साल सुहागन रही, उसके बाद उसकी मौत हो गई। अब ऐसे भी धीरे धीरे वक्त गुजरा, लेकिन जैसे जैसे वक्त गुजरता चला गया, अचानक से ही जो श्याम है उसकी भी तबीयत खराब होने लगी। अब इधर श्याम की तबीयत खराब हुई तो इधर उधर जैसे तैसे दवा लेना लगा वो। उसके बाद फिर घर वालों में भी कुछ लोगों की तबीयत खराब होने लगी, घर वाले भी अपनी दवाई कराने लगे। अब पैसे से ये लोग ज़्यादा संपन्न थे नहीं, और जहाँ संपन्नता नहीं होती, जहाँ पढ़ाई लिखाई नहीं होती, वहाँ पे फिर भूत प्रेत तंत्र मंत्र इन सारी चीज़ों का भी एंगल आता है। तो फिर श्याम जो था वो चला जाता है किसी तांत्रिक के पास। तांत्रिक को अपने घर की सारी कंडीशन बताता है और कहता है कि बाबा मदद कीजिए, हम लोग बहुत परेशान हैं, एक भाई की मौत हो गई, मेरी भी तबीयत ख़राब रहती है और घर वाले भी बीमार रह रहे हैं, जितनी कमाई होती सब तो दवाओं में ही चली जा रही। तो जैसे ही तांत्रिक को ये सारी चीज़ें श्याम बताता है तो तांत्रिक कहता है कि तुम्हारी जो भाभी है असल में वो एक तांत्रिक ही है, वो टोना टोटका तंत्र मंत्र भूत प्रेत वाले जितने काम हैं वो तुम्हारे ही परिवार के ऊपर कर रही है, उसके कहीं नाजायज़ संबंध भी है, उसी संबंध को पाने के लिए ये सारी चीज़ें कर रही है और जल्दी से अगर रेणु का इलाज नहीं हुआ तो फिर रेणु जो है वो पूरे परिवार को इसी तरीके से मार डालेगी। अब तांत्रिक का इतना कहना हुआ, बहरहाल तांत्रिक ने इशारों इशारों में ही कहा था, लेकिन अब श्याम जो था इस बात को बड़ी सीरियसली ले लेता है। अब घर पे आता है, अपनी भाभी के ऊपर नज़र रखता है और नज़र रखता है तो उसे खुद ऐसा लगता है कि हाँ भाभी किसी से बात कर रही है, फ़ोन पे किसी से चैट कर रही है, कुछ ऐसे काम कर रही है, कुछ भूत प्रेत वाले भी काम कर रही है। यानी जो शक श्याम के मन में बैठा था, रेणु को देख देख के वो शक अब यकीन में बदलता चला जा रहा था। अब इधर आए दिन इसको लगने लगा कि इसकी तबीयत भी ख़राब हो रही है, इसको आए दिन ये भी लगने लगा कि रेणु किसी से बात करती है। अब ये चीज़ें जब लगातार कई सालों तक होती रही तो फिर अचानक से इसे लगने लगा कि अगर अब रेणु जिंदा रही तो परिवार में कोई जिंदा नहीं रहेगा, रेणु तंत्र मंत्र से सबको मार डालेगी, तो फिर इससे अच्छा है सबके मरने से कि रेणु ही मर जाए। और यहीं से फिर रेणु के कत्ल का प्लान बनता है। अब कत्ल का प्लान बनता है तो प्लान में क्या करें, अकेले कत्ल भी पॉसिबल नहीं था, इसीलिए जो श्याम था वो अपने एक दोस्त राजू को और दूसरे दोस्त जिसकी उम्र सत्रह साल नौ महीने सत्ताईस दिन यानी अट्ठारह साल होने होने में महज तीन दिन बाकी था, सत्रह साल ग्यारह महीने और सत्ताईस दिन इसकी उम्र थी। तीन दिन बाद ही ये क्राइम होता तो शायद ये बालिग ही होता, और इसी वजह से मैं इसका नाम नहीं ले सकता चूँकि ये नाबालिग है। तो फिर इन तीनों लड़कों को अपने साथ शामिल करता है शामिल करने के बाद फिर प्लान बनता है। प्लान बनने के साथ फिर सत्रह तारीख को ये ट्रक लेके बड़ा गांव पहुंचता है। बड़ा गांव पहुंचता है, पहुंचने के बाद भाभी को कहता है कि आप आ जाइए। भाभी टिफ़िन बनाती है, टिफ़िन में खाना लेके आती हैं। आने के बाद फिर ट्रक में उनको भी बैठाता है और जैसे ही बैठाता है तो फिर एक गाना चला देता है, आज फिर तुम पे प्यार आया है। अब देवर भाभी ये गाना सुनते सुनते बाकी दोनों लोग भी उसी ट्रक में बैठे हैं। थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, थोड़ा सा दो चार दस किलोमीटर जैसे ही आगे बढ़ते हैं तो फिर एक सैड सॉन्ग बनाने लगता है ये। अब सैड सॉन्ग जब बजाता है तो भाभी भी सुन रही, ये भी सुन रहा, बाकी दोनों लोग भी सुन रहे हैं। अब ट्रक आगे आगे बढ़ता जा रहा है, गाने लगातार चेंज हो रहे हैं और इसी बीच जब ट्रक पहुंचता है झांसी और ललितपुर के बीच एक नदी है, बेतवा नदी के पास, तो अचानक से गाना चेंज होता है और खलनायक मूवी का गाना बजता है, नायक नहीं खलनायक हूँ मैं। और जैसे ही ये गाना बजता है तो श्याम भी इस गाने को गाने लगता है और गाने के साथ साथ फिर चाकू निकालता है और चाकू निकालने के बाद भाभी की गर्दन पे ताबड़तोड़ चाकुओं से वार करता है। वार करने के बाद फिर जब भाभी बेहोश हो जाती है तो फिर गला दबा के भाभी का कत्ल करता है। अब कत्ल करता है, उसके बाद फिर उसके पास जो कंबल था उस कंबल को निकालता है, उसमें ये तीनों लोग मिलके, यानी श्याम पाठक, कुमार राजू और तीसरा जो नाबालिग लड़का था, ये तीनों लोग मिलके उस कंबल में लाश को लपेटते हैं। लपेटने के बाद इसी बेतवा नदी में फेंक देते हैं। अब पुलिस वाले जैसी ही पूरी कहानी सुनते हैं तो फ़ौरन फ़ौरन गोताखोरों की टीम लेके उस पुल पे पहुंचते हैं, बेतवा नदी के पास जाते हैं। गोताखोर बेचारे दिनों रात की मेहनत करके उस लाश को खोजते हैं, लेकिन हैरान करने वाली बात यह है कि लाश का कुछ पता ही नहीं चला। और अगर लाश नहीं मिलेगी या फिर कुछ ऐसे अंश नहीं मिलेंगे तो फिर चाहे जितना कातिल अपना इकबाल जुर्म कर ले, जैसे श्रद्धा वाकर वाले केस में हुआ कि पुलिस के सामने और सारी टीमों के सामने तो उसने कहा हाँ मैंने कत्ल किया, लेकिन जैसे ही कोर्ट में पेशी हुई, चार्जशीट बनी, सारी चीज़ें हुई, अचानक से आफ्ताब बदल गया और वहीं से पूरा खेल पलट गया। अब यही सेम चीज़ इस कहानी में भी अगर लाश नहीं मिली और लगभग एक महीने होने को है, अब लाश कहाँ गई, कहाँ पहुँच गई, कुछ कहा भी नहीं जा सकता। तो अगर लाश नहीं मिली तो यहाँ से पूरा जो खेल है वो पलट जाएगा। अब जब लाश नहीं मिली तो फिर पुलिस वालों को लगा कि चलो कम से कम इसकी ट्रक में चेक कर लें, वहाँ अगर खून के कुछ सैंपल मिल जाएं तो भी हम मर्डर इस्टेब्लिश कर लेंगे। लेकिन चूंकि एक महीने में लगातार इतनी बार ट्रकों की सफाई हो चुकी थी कि उस ट्रक में भी कुछ ऐसी चीज़ मिली ही नहीं जिससे पुलिस वालों की कुछ मदद हो सके। यानी पुलिस के सामने कातिल है, मकसद है, सारी चीज़ें हैं, लेकिन लाश और कत्ल के सबूत नहीं है, इसलिए मामला अभी तक उलझा हुआ है। बाकी जैसा कुछ होगा आने वाले टाइम में अगर कुछ पता चलता है तो मैं आपको बताऊंगा। तो फिलहाल ये थी पूरी कहानी और इस कहानी को मैंने शॉर्ट में ही सुनाया और आज कोई क्वेश्चन आंसर भी नहीं होगा।
चूँकि मेरे घर के जस्ट बगल, यानी घर से महज दस मीटर की दूरी पे जो घर है, उस घर में आज लड़की की शादी है। साउंड, फ्लोर, डीजे सारी चीज़ें लग चुकी हैं। मैंने आधे घंटे की परमिशन उनसे ली। मैंने कहा भैया आप आधे घंटे तक डीजे वगैरह बंद कर दीजिए, चूँकि मुझे कहानी सुनानी है। अब अच्छा खासा संबंध है और वो भी शायद मेरे सब्सक्राइबर हैं, तो उन्हें लगा कि हाँ ठीक है, अगला कह रहा है तो मान जाते हैं। तो आधे घंटे की मोहलत मैंने ली, उसी में आपको कहानी सुना रहा हूँ। तो इससे पहले कि अब उनको भी बुरा लगे, कहानी को एंड करते हैं और कल से फिर से वही सिलसिला रहेगा सवाल जवाब का। और इस घटना के बारे में आपकी क्या राय है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और ऐसी वीडियो को देखने के लिए और ऐसी कहानियों को सुनने के लिए वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो आपसे कल फिर मुलाकात होगी किसी दूसरी कहानी के साथ। तब तक अच्छे रहिएगा, खुश रहिएगा, अपना ख्याल रखिएगा, अपने देश का ख्याल रखिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।